नमस्कार, आज का हमारा वीडियो कक्षा आठ के लिए है, कक्षा आठ में हम लोग पुन्रावृत्ति कर रहे हैं आनि कुछ रिवीजन कर रहे हैं PT1 के संदर्व में, तो आज हम आपको दूसरा चैप्टर, पहले पाट ये वीडियो मैंने आपको भेचा थे, अगले नेक्स् के लिए, अगले क्लास के लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं, ये हमारा दूसरे पाट का वीडियो होगा, दूसरा पाट है आपका वर्ण विचार, वर्ण विचार में हम लोग देखते हैं कि इस पाट में क्या होगा, वर्ण का मतलब क्या होता है, सबसे पहले, वर्ण, यहाँ पर दो शब्दों से बन कर वना है, वर्ण विचार, वर्ण का मतलब क्या होता है, मौखिक रूप में जिसे ध्वनी कहते हैं, लिखित भाषा में यही ध्वनी वर्ण कहलाती है, यानि भाषा की वह छोटी से छोटी इकाई, जिसके और अधिक खंड नहीं किया जा सकते, उसे वर्ण कहते हैं, जैसे काता, बाता, ज्याद, ये सभी वर्ण है, वर्ण उच्चरित भाषा की सबसे छोटी इकाई माना जाता है, इससे छोटी इकाई कुछ भी नहीं होती है, ये रही वर्ण की परिभाषा, अब हम देखते हैं, वर्ण माला, दूसरा क्रम मेरा क्या होगा, वर्ण से के बाद वर्ण माला बनेगा, वर्ण माला क्या होती है, वर्ण माला सब्द वर्ण और माला, ये है आपका, दो शब्द है, वर्ण प्लस माला, इन दो शब्दों से मिलकर बनी है अर्थात ये सैयुक्त सब्द है वर्ण का मतलब आपको मालूम है माला का भी अर्थ मालूम है अब यहाँ पर आप कह सकते हैं कि समू यानि वर्णों का जो समू होगा वो वर्ण माला कहलाएगा वर्ण माला आप इसकी परिभाशा भी देख लिए किसी भासा में जितने वर्ण का प्रयोग होता है उसका एक निश्चित और ब्यवस्थित क्रम बनाया जाता है इस ब्यवस्थित और निश्चित क्रम को ही वर्ण माला कहा जाता है हिंदी मर्ण माला का सुरूप किस प्रकार का है देखे वर्ण कितने प्रकार के होते हैं अगर आपसे पूछा जाए तो वर्ण सिर्फ आप वर्ण माला माला हटा दीजे अब सिर्फ हम लोग वर्ण की बात करेंगे वर्ण कितने प्रकार के होते हैं वर्ण दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्वर और दूसरा वेंजन स्वर, स्वर किसे कहते हैं? स्वर यानि जिन वर्णों का उचारण करते समय किसे दूसरे वर्ण की सहायता हमको नहीं लेनी पड़ती, उसे ही वर्ण कहते हैं अब वर्ण क्या होते हैं? जब वर्ण में कहता है कि जब हम स्वर की बात करते हैं तो भासा कि वह ध्वनी जिसका उचारण ऐसे किया जाए जिसमें किसी प्रकार के दूसरे वर्ण की आशकता ना पड़े यानि हमें किसे दूसरे वर्ण का सहायता ना लेनी पड़े वहाँ पर वो स्वर कहलाता है स्वर कितने प्रकार के होते हैं यह भी देख लेते हैं स्वर तीन प्रकार के होते हैं हरस्वर, दीर्गस्वर और प्लुथ्ष्वर हरस्वर, दीर्गस्वर और प्लुथ्ष्वर दीर्ग और प्लुथ्ष्वर किसे कहते हैं? हरस्वर का मतलब होता है जिन स्वरों के उचारण में बहुत कम समय लगता है उन्हें हरस्वर कहा जाता अर्थात इसमें आप कितना कम समय लगता ये प्रश्ण हो सकता है एक मात्रा का समय लगता है जिन वरणों के उचारण में एक मात्रा का समय लगता है उन्हें हरस्वर कह एक मातरा का समय लगने के कारण हरस्वरों को एक मातरिक एक मातरिक स्वर भी कहते हैं अब स्वर कितने स्वरों की संख्या कितनी होती है स्वरों की संख्या होती है ग्यारा यह सबको याद होनी चाहिए ग्यारा होती है और हरशश्वर कितने होते हैं? हरशवर चार होते हैं आ, ई, उ, और री ये चार वरण आपके हरशवर कहलाते हैं इन वरणों का उचारण करते समय एक मातरा का गट समय लगता है एक मातरा का समय लगने के कारण इन वरणों को एक मातरिक वरण भी कहा जाता है उसके बाद आपकाता है दीर खुसर जिन स्वरों के उचारण में हर स्वर से दो गुना समय लगता है तो उसको बोलते हैं दीर खुसर दो गुना समय मतलब दो मातरा का समय तो इसे दूमात्रिक वान भी बोलते हैं सवर्य, दूमात्रिक स्वर अब स्वरों की संख्या होती है ग्यारा ग्यारा मेंसे चार माइनस कर दीज़े कितना बचा साथ अब जितने भी बचे वो सभी दूमात्रिक या दीर्ग स्वर कहलाएंगे फिर तीसरा आता है प्लुत्सवर जिन सवरों के उचारण में दीर्ग यानि हरशवर से तीन गुना समय लगता है यानि जितना समय हरशवर के उचारण में लगता है उससे तीन गुना अधिक समय लगता है वहाँ पर प्लुत्सवर होता है तो तीन गुना समय लगने के सकारण इसे त्री मात्रिक वर्ण भी कहते हैं त्री मात्रिक स्वर्ण भी कहते हैं ये इस तरह से लिखा जाता है ये मुख रूप से तत्सम सब्दों में प्रयोग किया जाने वाला वर्ण है इसे हिंदी के तीन की तरह लिखा जाता है जैसे मान लेजे यहां पर लिखा हुआ है ओम यह है ओम अब इसको इस तरह भी लिख सकते है और यह हो गया ओम यह ऐसे वरणों ऐसी जगहों पर ही प्रयोग किया जाता है अन्ने जगों पर इसका प्रयोग नहीं होता है इसलिए ये तच्सम सब्द हो, यानि संस्कृत के जो तच्सम सब्द होते हैं, उन्हीं पर प्रयोग होता है उसके बद ये आगया, वर्ण के ये वहे थे, हम इसको तीन सवर हो गए उसके बद ग्यारा सवर होते हैं, ग्यारा सवर माइनस कर देंगे इसके बाद मात्राएं कितनी होती है अब ये तीन स्वर हो गए ध्यान रखे स्वर ही मात्राओं में बदलते हैं स्वर होते हैं आपके ग्यारा और मात्रा होती है दस क्योंकि जो स्वर है ये ये स्वर हर वारण में उपस्थित होता है तो हर वर्ण में उपस्थित होने के वज़े से इसकी मातरा नहीं गिने जाती तो अब हम देखते हैं कि आगे क्या है अब देखे उत्पत्य या रचना के आधार पर स्वरों का भेत क्या होता है उत्पत्ति और रचना के आधार पर स्वर दो प्रकार के होते हैं मूल स्वर और संदिस्वर जो स्वर दोसरों के मेल से नहीं बनते उन prepared को यानि ये जो हरस्वर है आपके यही मूल स्वर होते हैं जो हरस्षषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषषष जिस आपका दीर कुसर में पहला हाग मान लेते हैं आ है तो आ की रचना कैसे होगी आ प्लस आ बराबर आ ये संदिस्वर इसलिए भी कहलाते हैं कि जब हम संदि पार्ठ पढ़ते हैं तो उसमें इन गुड़ों को प्रतर्शित किया जाता है इनको तोड़ा जाता है इसी तरह से E प्लस E बराबर बड़ी E O प्लस O बराबर बढ़ा O तो ये बन जाते हैं संदिस्वर अफ़ाथ संदिस्वर पूछा जाए तो आप दीर कुसर के बारे में बताएंगे दीरगुस्वर पूछा जाए तो भी वो संदिस्वर ही है हरस्वर पूछा जाए तो वही मूलस्वर है और वही हरस्वर ही मूलस्वर है और मूलस्वर ही हरस्वर है तो ये दोनों एक है इन दोनों में कोई अंतर नहीं है उसके बाएद आता है आपका अयोग वाह अयोग वाह क्या होता है अयोग वाह एक ऐसा वर्ण होता है जिसको ना तो हम स्वर में स्थान देते हैं और ना ही वेंजन हो Alexandra परन्त वर्ण माला में हम इसका लगातार प्रियोकते यानि हिंदी शाहित में, हिंदी व्याकरण में हर अयोग वाह का प्रियोग किया जाता है अयोग वाह दो होते हैं अयोग वाह यानि ऐसा वर्ण जिसको न तो वेंजन में स्थान दिया गया है और नहीं उसे वर्ण में स्थान दिया गया है तो ये दो कौन से हैं अंग और आहा ये हैं अंग और आहा परंतु हम इनका प्रयोग हिंदी भाषा में समान रूप से करते हैं तो हिंदी वरण वाला में स्वरों और वेंजनों के अतिरिक्त दो अन्य वरण भी आ जाते हैं जिने अंग और आहा कहते हैं इन दोनों का प्रयोग स्वरों के, स्वरों और वेंजन दोनों में समान रूप से किया जाता है, परंत इनकी गणना स्वर में की जाती है, ना ही वेंजन में की जाती है, ना वेंजन में गिने जाने के कारण और ना स्वर में गिने जाने के कारण ये अयोग वाह कहलाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं अनुस्वार, हम आपको बताते हैं, शब्द आता है अनुस्वार, अनुस्वार क्या होता है, अनुस्वार इसी आपके अंग और अहायोग वास से जुड़ा हुआ है, अनुस्वार का मतलब होता है जहां पर अनुस्वार लगानुत है वहां पर एक लाइन वर्ण के उपर ये बिंदी लगाते हैं इसको बोलते हैं अनुस्वार अनुस्वार जैसे माली जे हंश शब्द है हंश हा आधना और सा यहां पर ना जो है वेंजन है और अपने वर्ग का पांचवा वर्ण है तो जो पंचमाक्षर होता यानि इस पर सवेंजन में वो अपने वर्ग के पांचवा वर्ण में क्याता है वो अनुस्वार में बदल जाता है तो उसलिए उसको बोलते हैं अनुस्वार दूसरा होता है ध्यान रखिए अनुस्वार का प्रयोग संस्कृत के सब्दों में किया जाता है यानि तच्सम सब्दों में करते हैं उसके बाद अनुनासिक अनुनासिक जो होता है वो चंदरविंदी होती है इसका प्रयोक संस्कित यानि तच्सम सब्दों में बिल्कुल है किया जाता ये प्रयोक सिर्फ हिंदी में ही होता है और इसको हम इस तरह लिखते हैं अब ये हंस था अब इसको हम जब इचंदरबिंदी लगा देते हैं तो हंस से ये हस बन जाता है हंस एक संग्या हो गई और हस एक क्या हो गया भावाचक संग्या हो गई ये व्यक्तिवाचक संग्या थी यह भावाचन, यानि हस एक करिया हो गई जिसको हस करके लोग प्रदर्शित करते हैं और यह प्राणी का नाम है तो अनुणासिक सिर्फ और सिर्फ हिंदी भाषा में प्रयोग होता है और उर्दु फारसी में भी प्रयोग के जाता है परन्ट अनुस्वार सिर्फ संस्कृत के शब्दों में प्रियोग होता है और हिंदी में भी उनी शब्दों में प्रियोग किया जाता है जो तत्सम सब्द हो जाते हैं उसके वाद आता है विशर्ग विशर्ग क्या होते हैं? विशर्ग हा, विशर्ग का उचारण हा की तरह होता है विशर्ग जैसे हम लिखते हैं अत्त अब यहां विशर्ग अत्त, हा की तरह इसका उचारण होता है विशर्ग की विशेस्ता ये है कि विशर्ग हमेशा शब्दों के अंत में ही लगेगा अगर बीच में लगेगा जैसे मान लीजे दुख दुख ये है और दूसरा दुख लिखें तो विशर्ग के साथ ये होता है तो जहां पर विशर्ग होता है वहाँ ये उपर की लाइन जो उपर की लाइन खीची जाती है इसको बोलते हैं शिरो रेखा यानी जो सर के उपर खीची गई जो रेखा है यानी शबतों के सर के ऊपर खीची गई रेखा को ही शिरो रेखा कहते है जहां पर बिशर्ग आएगा वहां पर ये शिरोरेखा ब्रेक हो जाएगी आप संस्कृत में देख सकते हैं संस्कृत में इसका बहुत प्रयोग होता है जहां पर बिशर्ग आता है वहां पर ये शिरोरेखा को समात कर दिया जाता है यानि ये सिरो रेखा को ब्रेक कर देते हैं, तोड़ देते हैं, उसके बाद फिर हम लिखते हैं, जैसे ये दुख, दुख तत्सम सब्द है और ये दुख, ये हिंदी का सब्द है, तो इस तरह से हम लोग ने आज स्वर देख लिया, अगले वीडियो में हम लोग वेंजन द कि अ करते हैं, जैसे हैं, आन्या वकला का सब्सक्रा आए, तो अो एक्या विबहाँ हैं, चैसे हनाए, थ सिरो ऋनने के अ to